हेलो दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel forever plants के पे, जिस पे मैं तरह तरह के पौधों के बारे में जानकारी लेकर आता रहता हूं दोस्तों। और आज जो जानकारी लेके आया हूं वो है anjeer प्लांट्स के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, अंजीर का फल मार्केट में काफ़ी महंगे भाव में मिलता है। तकरीबन इसका रेट बारह सौ रुपये किलो है इस टाइम। दोस्तों इसमें दो वैरायटियाँ आती हैं, एक रेड भी होती है, एक थोड़ा गोल्डन कलर की होती है, दोनों हाइब्रिड होती हैं। इसके अलावा भी एक वैरायटी होती है जो देसी होती है। देसी आप ना गार्डन में अगर लगाएंगे और या गमले में लगाएंगे तो वो ज़्यादा फल नहीं देती इसके मुकाबले। अगर कोई पौधा आप अपने घर में अंजीर का लगाना चाहते हैं तो आप जो है हाइब्रिड वैरायटी का ही इस्तेमाल करें। आप इसे गमले में भी लगा सकते हैं और ज़मीन में भी लगा सकते हैं। ज़मीन में अगर आपने इसे लगाना है तो ये आठ से दस फुट तक की हाइट इसकी हो जाती है और छतरी नुमा इसका पेड़ बन जाता है, काफ़ी फल देता है। एक साल में ही दोस्तों इसमें फल लगना शुरू हो जाता है। दोस्तों काफ़ी तरह के पौधे आप अपने घर में लगाते हैं, जैसे कोई डेकोरेटिव प्लांट लगा के अपने घर की खूबसूरती को बढ़ाते हैं। आप उन्हें तो लगाते ही हैं, आप फल वाले पौधों को भी अपनी गार्डन में ऐड कीजिए ताकि उनमें फल आपको मिल सके, जो आपके परिवार के काम आ सके, आपके फ़ायदेमंद हो सके। इसके अलावा ये जब फल देते हैं तो दोस्तों गमले में बहुत ही ज़्यादा डेकोरेटिव प्लांट बन जाते हैं। दोस्तों फल लगा हुआ, गमले में फल लगा हुआ पौधा इतना ज़्यादा खूबसूरत होता है कि कोई भी उसे देख के हैरान और परेशान हो जाता है कि गमले में ऐसे फल लग सकता है। तो ये जो अंजीर की वैरायटी मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे जो देख रहे हैं, ये एक ऐसी वैरायटी है जिसे आप ग्रो बैग में या आप कोई प्ला, प्लास्टिक का जो ड्रम वगैरह होता है छोटा 20 लीटर वाली बाल्टी होती है, आप उसमें भी लगा के इसे ग्रो कर सकते हैं बेहद आसान तरीके से। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फल देगा आपको, ये जो है साल नहीं गुजरने देगा और आपके पौधे में फल लगना शुरू हो जाएगा। दोस्तों ऐसे पौधे भी अपने गार्डन में ऐड कीजिए जो आपकी सेहत के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद हो, जैसे कि ये अंजीर का पौधा बहुत ही ताकतवर फ्रूट होता है दोस्तों। ये एक तरह से ताकत का खजाना होता है। इसे खाना बगैर महंगा होने की वजह से ज़्यादातर लोग इसे अपने घर में ख़रीद के नहीं ला पाते, क्योंकि बारह सौ रुपये किलो बहुत ही महंगा हो गया दोस्तों। इसलिए ऐसे पौधे अपने घर में लगाएं जो आपकी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद हों और आपके परिवार के लिए भी फ़ायदेमंद हों और डेकोरेटिव प्लांट भी बढ़िया बन जाएं। अगर आप इसे 12 इंच के पॉट में लगा के ग्रो करेंगे ना, तब भी इसमें फल लगेगा दोस्तों और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो इसे किस तरह से पॉलीथिन में या ग्रो बैग में या आप अपने घर के गार्डन में गमले में लगा के रख सकते हैं, इसके बारे में आज इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि मेरी वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा देखिए ताकि आपको समझ आए कौन सा पौधा किस तरह से लगाना है।
इसके अलावा भी मैंने अपने चैनल पे कई सारे फ्रूट वाले ऐसे प्लांट्स की जानकारी दी है जिन्हें आप अपने घर में गार्डन में लगा सकते हैं, वो भी बेहद आसान तरीके से, उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने इस वीडियो में बताया है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों और एक बात ज़रूरी, अगर कोई भी फ्रूट प्लांट आप अपने घर में, गार्डन में या गमले में ग्रो कर रहे हैं तो उसमें कोई इंग्लिश खाद मत दीजिए, कोई पेस्टिसाइड का इस्तेमाल मत कीजिए। जितनी भी आपने दवाओं का इस्तेमाल करना है, खाद का इस्तेमाल करना है, सब देसी का कीजिए, जिसका आपकी सेहत के ऊपर कोई नुकसान ना हो, कोई उसका साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो ये देखिए दोस्तों, ये है अंजीर का पौधा जिसे आज मैं पॉलीथिन में लगाने वाला हूँ। आप चाहे तो बिग पॉट में भी लगा सकते हैं और ज़मीन में भी लगा सकते हैं, मगर जिनके घर में कोई ज़मीन नहीं होती कच्ची, तो वो इस पौधे को किस तरह से अपने गार्डन में या अपने घर में लगा सकते हैं, इस बारे में मैं इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों, जो सामान चाहिए, एक तो पौधा बढ़िया नस्ल का जो हाइब्रिड होता है, जैसे कि ये है, और फिर 50 परसेंट मिट्टी चाहिए और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही आपको गोबर की गली हुई खाद चाहिए। इसमें जो ये सफ़ेद सफ़ेद खाद आप देख रहे हैं, ये सुपर है, जो कि मिट्टी को नरम कर देती है। ये जो मिट्टी है दोस्तों, ये हमारी मिट्टी है रेतली और ये गोबर की गली हुई खाद है। इसके अलावा दोस्तों इसमें है नीम खली का पाउडर। तो कम से कम इतनी नीम खली का पाउडर हमने इतनी ही और ये इतनी नीम खली का पाउडर हमने इसमें डाल के ये मिट्टी और ढेर जो है इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, जैसे कि मैं करने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों, मिट्टी हमारी तैयार हो गई है, इसको हमने मिक्स कर लिया है अच्छे से। तो ये है मिट्टी का मिक्सचर जिसमें हमने इस पौधे को लगाना है और ये है पॉलीथिन जिसमें हम लगाने वाले हैं दोस्तों। ये कैरी बैग है और ये बारह बाई बारह का है देखिए दोस्तों, और कम से कम इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा अगर हो तो बेस्ट है। अब इसमें हम लगाएंगे, पहले इसमें मिट्टी डालेंगे। यह देखिए दोस्तों, हमने पहले इतना इसमें मिट्टी डाल लेना है और इसमें पौधे को रख के देख लेना है कि सेट आता है या नहीं। एकदम सेट है दोस्तों। अब इसके ऊपर से या आसपास से हमने मिट्टी डाल देनी है जो हमने तैयार कर रखी है। अभी मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। पहले इसका पॉलीथिन हमने फाड़ना है पौधे का, जिस पॉलीथिन में ये पहले लगा हुआ है पौधा, इसको अच्छे तरीके से फाड़ना है, बड़े हिसाब से फाड़ना है, ब्लेड से फाड़ना है, ताकि इसकी जो मिट्टी है वो टूटे ना। ये देखिए दोस्तों, इसका लिफाफा जो पॉलीथिन है वो हमने फाड़ दिया है। अब इसको उठा के हमने इस पॉलीथिन में रख देना है जिसमें हम इसे लगाने वाले हैं या शिफ्ट करने वाले हैं, जिसमें ये फल देगा हमें। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो है हमारा पौधा लग के तैयार हो चुका है।
अब हमने इसे जहाँ रखना है वहाँ रख के इसमें ऊपर तक भर के पानी दे देना है। दोबारा हमने पानी इसमें तभी देना है जब मिट्टी सूखे। गीली मिट्टी में हमने इसमें पानी नहीं देना और इसे सनलाइट में रखना है जहाँ पे धूप पड़ती हो। तो ये दोस्तों अंजीर का पौधा हमारा लग के तैयार हो गया और ये अंजीर जो है हाइब्रिड अंजीर है जो ड्राई फ्रूट में भी आपको बाज़ार में देखने को मिलेगी और इसके फल भी आपको मार्केट में मिल जाएंगे। पर इसका रेट बहुत महंगा है दोस्तों, बारह सौ रुपये किलो के हिसाब से ये मिल मिल रही है इस टाइम। पहले पहले आठ सौ में थी, अब बारह सौ रुपये इसकी कीमत है। तो ये बहुत ही ताकतवर फ्रूट है और तकरीबन हर घर में इसका इस्तेमाल होता है। काफ़ी महंगे भाव की वजह से ज़्यादातर लोग इसे अपने घर में नहीं ला पाते ख़रीद के, इसलिए दोस्तों ये जानकारी मैं लेके आया हूँ। आप इसका पौधा अपने घर में लगा के ग्रो करके उससे फल ले सकते हैं बेहद आसान तरीके से। इसमें फल जो है दोस्तों छः महीने के अंदर अंदर फल फल लगना शुरू हो जाएगा और आपके काम आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो जानकारी है, अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन लोगों तक। गार्डनिंग करना जिनका शौक़ है, जो अपने घर में डेकोरेटिव प्लांट लगाते हैं, फूलों वाले पौधे लगाते हैं, आप अपने घर में ये फल वाले पौधे लगा के भी अपने घर की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं, अपने प्लांट्स को डेकोरेश डेकोरेटिव बना सकते हैं और इसका फल भी आपको जो है मिल सकता है आपके परिवार के लिए, आपके लिए। ये पौधे जो है डेकोरेटिव प्लांट के मुकाबले ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होंगे दोस्तों। जब इनमें फल लगता है तो बहुत ही आकर्षक पौधे बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा डेकोरेटिव प्लांट बन जाते हैं अन्य डेकोरेटिव प्लांट के मुकाबले। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।